हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम Upchar Nuskhe में डेली लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें, जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की हुई सारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेंगी। O नाम वाले लोग, भविष्यफल 2018, करियर, प्यार, जॉब और मनी। भविष्यफल 2018 के अनुसार इस साल कुछ बाधाएँ आपके सामने आ सकती हैं, लेकिन आप अपने सकारात्मक रवैये और कड़ी मेहनत की बदौलत इनसे आसानी से उबर जाएँगे। इस बीच अपने गुस्से पर काबू रखें, क्योंकि बेकार की बहस और क्रोध के कारण आप मुसीबत में भी पड़ सकते हैं। सितारों का कहना है कि कई बार मन मुताबिक परिणाम नहीं मिलने के कारण आप उदास भी हो सकते हैं। हालाँकि आपको अपने मार्ग से हटने का प्रयास नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ समय बाद सब कुछ अपने आप ठीक हो जाएगा और आपकी सभी ख्वाहिशें भी पूरी होंगी। कार्यस्थल पर अच्छे परिणाम मिलेंगे। यदि आप किसी प्रकार का कारोबार कर रहे हैं तो आंख बंद करके किसी के ऊपर विश्वास ना करें। साल 2018 भविष्यफल के मुताबिक आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी और आय के कुछ नए रास्ते भी बनेंगे, लेकिन आर्थिक मामलों में बेहतर प्लानिंग भी बहुत जरूरी है। और जहां तक परिवार का सवाल है, परिवार में खुशियां और परिजन एक दूसरे के साथ घुल मिलकर रहेंगे। O नाम वाले लोग अपने जीवन साथी के साथ संबंधों में मधुरता पाएंगे और साथ ही पार्टनर के साथ कहीं रोमांटिक जगह पर घूमने भी जाएंगे और ये आप दोनों के रिश्तों के लिए अच्छा भी रहेगा। घर पर किसी शुभ कार्य का आयोजन होगा और उनमें आपकी सहभागिता भी रहेगी। साल के अंत तक आप सकारात्मक ऊर्जा से भर जाएंगे और आपकी सफलता का सबसे बड़ा राज भी यही होगा। कुल मिलाकर ये साल आपके लिए एक नए सूर्योदय को लेकर आ रहा है। अब बात करेंगे O नाम वाले लोगों के स्वभाव के बारे में। O नाम वाले जातक बहुत तेज दिमाग वाले होते हैं। ये काफी बुद्धिमान होते हैं। ये बोलते कम हैं और करते ज्यादा हैं। जी हाँ, इन्हें दिखावा करना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। यही वजह है कि ये जल्दी ही उन हर ऊंचाइयों को छू लेते हैं जिनका ख्वाब ये देखा करते हैं। समाज के साथ चलना इन्हें बहुत पसंद होता है। ये जातक जीवन के हर क्षेत्र में सफल होते हैं। और प्यार की अगर बात करें तो ये अपने पार्टनर के प्रति बेहद ईमानदार होते हैं। ये दिखने में भी बेहद आकर्षक होते हैं और दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। इन्हें जितने जल्दी गुस्सा आता है उतने ही जल्दी शांत भी हो जाता है। बात करेंगे 2018 में O नाम वाले लोगों की शिक्षा के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार शिक्षा के मामले में ये साल आपके पक्ष में रहने वाला है। इस साल आपका भाग्य भी पढ़ाई के मामले में आपके साथ ही रहेगा। इस अवधि में आप कई सकारात्मक बदलाव पाएंगे। साल की शुरुआत से ही आप रचनात्मक जोश और उत्साह से लबरेज रहेंगे। अपने दृढ़ संकल्प और काम के प्रति समर्पण के लिए आप सम्मानित भी होंगे। अगर आप उच्च शिक्षा के बारे में सोच रहे हैं तो इस अवधि में आपको सफलता मिल सकती है। साथ ही इस दौरान आपकी समझ भी बढ़ेगी। IT और कम्युनिकेशन के विद्यार्थियों के लिए ये बहुत ही अच्छा समय है। आपके सितारों का कहना है कि साल 2018 में आप परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करेंगे। खासकर प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए ये समय अच्छा है। इस दौरान आप कोई नया हुनर सीखेंगे जिससे आपका कौशल विकास होगा। आपके लिए ये बेहतर होगा कि आप जो भी कर रहे हैं उसमें आपका पूरी तरह से समर्पण होना चाहिए, तभी आप बेहतर परिणाम प्राप्त करेंगे। सभी प्रकार की चिंताओं को एक किनारे छोड़कर अपने लक्ष्य पर ध्यान दें। कला, मनोविज्ञान और मीडिया से जुड़े छात्रों को अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। अब बात करेंगे 2018।
में O नाम वाले लोगों के प्रेम और विवाह के बारे में। राशिफल 2018 के अनुसार प्रेमी जोड़ों के लिए ये साल किसी तोहफे से कम नहीं है। इस साल आप एक दूसरे के साथ समय गुजारेंगे और वहीं आपको अपने साथी पर बेकार में शक संदेह करने से भी बचना होगा। इसलिए बातचीत के दौरान धैर्य रखें, नहीं तो आपका बना बनाया काम बिगड़ सकता है। वार्षिक राशिफल 2018 के अनुसार आपको अपनी लव लाइफ को तीसरे शख्स के साथ साझा करने से बचना होगा, क्योंकि आपका करीबी ही आप दोनों के बीच गलतफहमी पैदा कर सकता है। पार्टनर के प्रति प्यार जताने के लिए कोई महँगा तोहफा उन्हें दे सकते हैं। वैदिक राशिफल के अनुसार अगर आपको कार्यस्थल पर कोई पसंद आ गया हो तो आप उसे प्रपोज कर सकते हैं। यह समय उसके लिए बहुत ही अनुकूल है। साथ ही यदि आप प्यार के बंधन को शादी के बंधन में बांधना चाहते हैं तो ये सबसे अच्छा समय है। माता पिता का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। इस अवधि में आपका सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा। साथ ही नए रिश्तों की ओर हाथ बढ़ाने के लिए भी ये समय शानदार है। यदि आप कुंवारे हैं और साथी की तलाश में हैं तो आपकी ये इच्छा इस साल पूरी हो जाएगी। बात करेंगे 2018 में O नाम वाले लोगों की जॉब और बिज़नेस के बारे में। भविष्यफल 2018 के अनुसार कार्यस्थल पर यह साल आपके लिए अच्छा रहने वाला है। सफलता पाने के लिए आपको मेहनत करनी होगी। कार्यस्थल पर आपको सीनियर और बॉस का सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही काम के लिए आपकी तारीफ़ भी होगी। साल की शुरुआत में आपको अच्छे पद पर पदोन्नति होगी और सैलरी में भी वृद्धि होगी। वहीं दूसरी ओर इस अवधि में विवादों से आपका नाम भी जुड़ सकता है, इसलिए कार्यस्थल पर होने वाले वाद विवादों से दूर ही रहें। साल के अंत में आपको अपने काम पर विशेष ध्यान देना होगा, क्योंकि इस अवधि में सीनियर्स की नजर आपके ऊपर कुछ ज्यादा ही रहने वाली है। अगर आप नई नौकरी के लिए कोशिश करते हैं तो आपको सफलता मिल सकती है। वहीं यदि आप बिजनेस करते हैं तो लेन देन के मामले में सतर्कता बरतनी होगी। इस दौरान आपको अच्छे परिणाम मिलेंगे। अगर आप कला, प्रिंटिंग, मीडिया और पर्यटन से जुड़े हैं तो आपको सुखद परिणाम मिलेंगे। बात करेंगे 2018 में O नाम वाले लोगों के आर्थिक स्थिति के बारे में। फलादेश 2018 के अनुसार आर्थिक मामलों में इस साल आपको मिले जुले परिणाम मिलेंगे। फालतू के खर्च पर लगाम लगाएँ, तभी आप पैसे बचाने में सफल होंगे। इस अवधि में पैसे कमाने के लिए आपको कई बेहतरीन मौके मिलेंगे। इस साल आपको पैतृक संपत्ति मिलने की भी संभावना है। आय में वृद्धि होगी और कारोबार में भी लाभ प्राप्त होगा। कार्य के सिलसिले में की गई यात्राएँ फलदायक होंगी। इस अवधि में आप अपने जीवन साथी को कोई महँगा गिफ्ट भी देंगे और उनके साथ किसी रोमांटिक जगह पर घूमने जाएँगे। यदि आप अच्छे से सोच विचार करने के बाद निवेश करते हैं तो निश्चित तौर पर आपको अप्रत्याशित मुनाफा होगा। साथ ही आप पैसे बचाने में भी सफल होंगे। ज्योतिष के मुताबिक पिता का सहयोग आपके लिए किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। भविष्य को लेकर आपको वित्तीय योजना बनाकर चलना होगा। बात करेंगे 2018 में O नाम वाले लोगों की पारिवारिक स्थिति के बारे में। फलादेश 2018 के अनुसार इस साल आपकी पारिवारिक स्थिति औसत रहने वाली है। साल की शुरुआत में जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर अनबन हो सकती है, इसलिए आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। बच्चों और पार्टनर के साथ यादगार लम्हे बिताने के लिए कहीं घूमने की योजना भी बना सकते हैं। इस यात्रा से आपके संबंधों में मधुरता आएगी और रिश्ते भी मजबूत होंगे। वहीं दूसरी ओर आपके पार्टनर की सेहत थोड़ी नाजुक रह सकती है, इसलिए उनका खास ध्यान रखें। घर परिवार में शुभ कार्य के आयोजन का योग बन रहा है और इस अवधि में आपकी रुचि आध्यात्मिक कार्यों में भी होगी और आप खुद को पहले से ज्यादा साहसी महसूस करेंगे। इस दौरान आपको आपके पार्टनर का सहयोग भी प्राप्त होगा और साथ ही आपको माता पिता का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा। अब बात करेंगे 2018 में O नाम वाले लोगों के स्वास्थ्य के बारे में। 2018।
राशिफल के अनुसार इस साल आपकी सेहत ठीक ठाक रहेगी। सेहत में उतार चढ़ाव बना रहेगा, इसलिए सेहत के मामले में किसी भी प्रकार की लापरवाही ना करें। मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए प्रतिदिन योग और ध्यान जरूर करें। काम के साथ साथ खान पान पर भी पूरा ध्यान दें और उचित समय पर आराम करें। साल के मध्य में आप अधिक क्रोधित हो सकते हैं। अगर आप लंबे समय से किसी बीमारी से परेशान हैं तो इस वर्ष आपको राहत मिल सकती है। कुछ लोगों को अनिद्रा और पेट संबंधी दिक्कतें भी हो सकती हैं। नियमित रूप से व्यायाम करना, दौड़ना आपके लिए बेहद ही फायदेमंद होगा। फल और हरी सब्जी ज्यादा से ज्यादा खाएं। घर या घर से बाहर किसी भी काम में जल्दीबाजी ना करें तथा आराम से ही काम करें। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई सभी जानकारियां पसंद आई हो तो हमारे चैनल Upchar Nuskhe को आज ही सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट जरूर करें।